हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया हो एकदम? तो आज हम डिस्कस करेंगे साइंस का पेपर पैटर्न। अब समझने की ट्राई करना, पेपर पैटर्न आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा, लेकिन मैं आपको बताऊँगा साइंस का डर कैसे दूर भगाना है। तो बहुत सारे तरीके होते हैं। एक तरीका ऐसा होता है कि पढ़ाई मत करो, एग्जाम जब आएगी तो देखा जाएगा, तो डर ऑटोमेटिकली चला जाएगा। एक तरीका यह है कि लॉजिकली समझना कि सिलेबस में क्या है, किस तरह से अपना अप्रोच होना चाहिए और कैसे प्रीवियस क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो यार तुम्हारा ज्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं यहाँ पर, पता नहीं इसमें एक घंटे का वीडियो बनाने की क्या जरूरत पड़ती है। बहुत छोटा सा एक वीडियो होगा क्योंकि इसमें छोटी सी बातें हो रही होगी बच्चा पलटी यहाँ पर, और बात को समझने की कोशिश करना एकदम ही एकदम ही अच्छी तरीके से, क्योंकि मान के चलो तुम्हारे पास सब, तुमको सब कुछ पता है कि अच्छा अच्छा ये चैप्टर में ये है, ऐसा ऐसा करना, बट तुमको पेपर पैटर्न ही नहीं मालूम कि क्वेश्चंस कैसे आने वाले हैं, तो मुश्किल हो जाएगी। इसीलिए एंड तक देखना बहुत काम की चीज है बच्चा पार्टी। तो पहला, अगर तुम पेपर पैटर्न देखोगे तो पेपर पैटर्न में कुल मिलाकर के question one, question two, question three, question four, there are four questions. अब क्वेश्चन वन जो है इट इज ऑब्जेक्टिव्स, इसके मैं बाद में बात करूँगा। पहले मैं बात करूँगा क्वेश्चन नंबर टू की, ठीक है? रीजन भी आपको बताऊँगा मैं क्यों। चलो आप नाइन्थ में हो, आप टेंथ में हो, अब साइंस ए की बात कर रहे हो, साइंस बी की बात कर रहे हो, अप्रोच सेम होगा। क्वेश्चन टू ए क्या बोलता है? गिव साइंटिफिक रीजंस। मतलब यहाँ पर आपको कोई भी दो अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, आपको तीन दिए होंगे, any two out of three, और ये कुल मिला के चार मार्क्स का आएगा, मतलब हर एक दो मार्क के होंगे, ईच टू मार्क। अब यहाँ पर बच्चों के मार्क्स जाते हैं क्योंकि बच्चे लोग टेक्स्ट बुक बैक के गिव रीजंस नहीं पढ़ते। सुन लो, टिप दे रहा हूँ, text book back give reason पढ़ो, तीन में से एक तो पक्का टेक्स्ट बुक बैक होगा, और नसीब अच्छे हुए तो दो के दो टेक्स्ट बुक के होंगे, एक तो अंदर का समझ लो, ठीक है? और अगर कुछ अंदर से आया भी तो बहुत सिंपल होगा। तो टेक्स्ट बुक बैक क्वेश्चंस पढ़ लो, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएँगे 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 आएँगे, लिख के ले लो, नहीं आएँगे तो बोलना मुझको, लिख के ले लो। अब भी, भी बोल रहा हूँ, इस साल के बोर्ड एग्जाम के लिए भी बोल रहा हूँ, give reason text book back पढ़ो, कम से कम पैंतीस से चालीस गिव रीजन है साइंस बी में, साइंस ए में भी है, तीस करीबन गिव रीजन है, पढ़ लो, ठीक है? आपको फुल ऑन फुल फोर आ जाएँगे इसमें। Question two B, solve the following question, any T any three out of five, each two mark again. अब ये बहुत सिंपल है बच्चा पार्टी, इसमें पता है तुमको कैसे क्वेश्चंस आएँगे? इसमें तुमको एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस आएँगे, जैसे एविडेंसेस ऑफ इवोल्यूशन, तुमको बोलेंगे एविडेंसेस ऑफ इवोल्यूशन, और तुम कैसे डब्बा भर के देंगे।
तुमको नाम लिखने हैं सिर्फ। तो एग्जाम्पल कैसे क्वेश्चन आएंगे वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, मैं एक सीरीज चलाऊंगा आप एग्जाम ओरिएंटेड की, ठीक है, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा। बच्चा पार्टी देखो, क्वेश्चन टू बी का सबसे खास बात पता है क्या है, यहां पर भी ऑब्जेक्टिव वन मार्क वगैरह के क्वेश्चन ही आएंगे, ज्यादा बड़े बड़े। आपके साइंस के Paper pattern में सबसे अच्छी चीज क्या है, आपको बड़े बड़े क्वेश्चंस नहीं आएंगे, आएंगे तो भी एक दो ही आएंगे। Maximum will be activity based, और इस साल तो समझ के चलो it will be activity based maximum चीज है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। अप्रोच सिंपल रखो एकदम। तो ये दो मार्क का होगा ईच, अगर आप अच्छी तरह से बुक पढ़ लोगे तो आपको ये आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री का ए, क्वेश्चन नंबर थ्री का तो कोई है ही नहीं, क्वेश्चन नंबर थ्री है any five out of eight each three mark, तो फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, आठ में से पांच अटेम्प्ट करने, तीन ऑप्शन है। मतलब अगर तुम तीन चैप्टर नहीं भी पढ़ के जाते हो या दो चैप्टर नहीं भी पढ़ के जाते हो तो तुमको फुल ऑन फुल स्कोर करने की पूरी के पूरे चांसेस है। लेकिन वैसा आपने वो करना ही नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको सिर्फ आठ में से पांच करने बच्चों। उसमें से लास्ट ईयर तो एक पैरा दे दिया था, डायग्राम दे दिया था, डायग्राम से देखना था और आंसर लिखना था। आपको बताऊंगा मैं वो सब, मैं क्या बोल रहा हूँ, कौन से कौन से क्वेश्चंस की मैं बात कर रहा हूँ, वो आगे के वीडियोस में आएगा। लेकिन आप मेरी बात समझो, आठ में से पांच करना है। अगर आप चैप्टर को एक बार रीड भी कर लोगे तो दो तीन क्वेश्चन तो आप आराम से कर लोगे, इतना इजी है। अब बताओ क्या डिफिकल्ट है, आप कमेंट में बताओ अब क्या डिफिकल्ट लग रहा है आपको। पूरा का पूरा सिलेबस हम अपलोड कर ही रहे हैं, पूरा का पूरा सिलेबस नाइन्थ टेंथ, ठीक है। अभी आपके लिए मैं माइक्रोबायोलॉजी, एनिमल क्लासिफिकेशन वगैरह सब पढ़ाने वाला हूँ इसी चैनल पे, तो ये सब तो हम कर ही रहे हैं, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो आठ में से पांच क्वेश्चन करना है, तीन मार्क के, इसमें तुमको एक दो ही आंसर्स होंगे। या तो तुमको कभी आ गया, एक साल आ गया था what are the merits of Mendeleev periodic table, merits की बात कर रहे थे, तो वो तीन मार्क का आ गया था। या तो आपको आ सकता है कि कोई गिव रीजन आ गया और छोटा सा क्वेश्चन आ गया, न्यूमेरिकल्स आ गए, तो वो सब चीज आपको आ सकती है, ठीक है, इसमें आ सकता है आंसर द फॉलोइंग ब्रीफ वगैरह वो सब पूछ सकता है। लेकिन मैक्सिमम एक्टिविटी बेस्ड होगा, सिंपल होगा, क्योंकि पेपर तुम अकेले नहीं दे रहे हो, पेपर महाराष्ट्र का हर एक बच्चा दे रहा है जिनको प्रॉपर क्लास नहीं, जिनके पास, जिनके पास प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, जिनके पास प्रॉपर बुक्स नहीं है, तो पेपर इजी ही होगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको पूरा पूरा पढ़ना है। मैं तो ये भी बोलता हूँ कि बच्चा लोग आप ऑप्शन के साथ भी अटेम्प्ट करने चाहिए और ऐसी आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए। फिर लास्ट में क्या बोला मैंने, solve the following questions any one out of two. तो यहाँ पर पांच मार्क का है, अगेन ये एक्टिविटी बेस्ड ही होता है मोस्टली, बड़े आंसर सबको नहीं आते, या तो आपको कुछ क्वेश्चन दे देंगे उसमें पांच क्वेश्चन पूछ देंगे, ऐसा A B C D E, ऐसे एक एक मार्क का एक ही पूछ लेंगे, तो वो इजी होता है। तो ये पूरा स्कोरिंग है, यहाँ पर आपको ऑप्शन ही ऑप्शन है। मार्क्स कटेंगे क्वेश्चन नंबर वन ए और क्वेश्चन नंबर वन बी में। ये डिसाइड करता है आप फुल ऑन फुल बच्चे हो, आप फोर्टी ऑन फोर्टी बच्चे हो, या आप थर्टी फाइव ऑन फोर्टी बच्चे हो, या थर्टी सेवन ऑन फोर्टी बच्चे हो, ये डिसाइड करता है। आपके जो एमसीक्यूज है वो डिसाइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जीरो या तो हंड्रेड, या तो पूरा गलत या तो पूरा सही।
और let me tell you this questions are easy but not very easy. एक क्वेश्चन तो वो जानबूझ के डालेंगे जो हार्ड होगा। लास्ट ईयर का साइंस बी का पेपर में एक दो क्वेश्चंस डिफिकल्ट थे बच्चों। तो अगर आप टारगेट कर रहे हो 37, 38 में आप खुश हो, 36 में खुश हो, तो आगे बढ़ो, नो प्रॉब्लम। लेकिन अब अगर आपका टारगेट 40 ऑन 40 है, अगर आपका टारगेट है अच्छा स्कोर करना है, एकदम 39 स्कोर करना है, 40 स्कोर करना है, तो टेक्स्ट बुक का लाइन टू लाइन आपको रीडिंग करनी है सिस्टमैटिकली, कुछ भी छोड़ना नहीं है। तो ये एमसीक्यूज है आपके, 5 एमसीक्यू आएंगे। और सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चन, ये 1 मार्क ईच। यहां पर name the following, give the difference, odd man out, true और false, fill in the blanks, कुछ भी आ सकता है, कुछ भी ऑब्जेक्टिव, लेकिन मार्क्स कटेंगे, याद रखना। अब ये वीडियो देख लो, इसको लिख लो, मोक्षित सर ने बोला था मार्क्स कटेंगे, मार्क्स कटेंगे अगर टेक्स्ट बुक अच्छी तरह से नहीं पढ़ोगे तो। आगे के वीडियोस में, अब ये पेपर पैटर्न है आपका, आगे के वीडियोस में स्ट्रेटेजी, लेक्चर्स, आप प्लीज प्लेलिस्ट चेक करना, आपको मिलता रहेगा। तब तक अगर चैनल आपको अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करो बच्चों, ऐसे ही हम कंटेंट लेकर आएंगे। आपके एग्जाम जो मई में होने वाली है उससे पहले पूरे का पूरा सिलेबस मैं कवर, कवर कर दूंगा। ऑलरेडी मैथ्स के बहुत सारे चैप्टर्स अपलोड कर दिए मैंने, हिस्ट्री के चैप्टर्स अपलोड कर दिया, साइंस के चैप्टर्स अपलोड कर दिए, लेकिन अभी जो कंटेंट आने वाला है वो बेस्ट कंटेंट आने वाला है, तो देखते रहना। Thank you so much, keep learning, keep watching. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो बेटा लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और प्लीज अपनी सजेशन देते रहना, ठीक है। Thank you so much.